21 अप्रैल 2019 श्रीलंका के इतिहास में एक प्रकार से बहुत ही बड़ा काला दिवस के रूप में ये मनाया जाने वाला है और बहुत दुखद ये घटना हुई है और श्रीलंका में अब तक जो मरने वालों की जो संख्या है वो 290 को पार कर चुकी है और ये एक प्रकार से ईस्टर के दिन जो पर्व है श्रीलंका में जो क्रिश्चियंस थे वो अपने चर्चों में ये त्यौहार मनाते हैं। ईस्टर जो होता है, एक्चुअली ईस्टर सभी जानते हैं कि जब भगवान ईसा मसीह जो थे उनको जब सूली पर चढ़ाया गया था, क्रॉस पे चढ़ाया गया था, तो उसके उनकी मृत्यु जब हुई थी तो उसके तीन दिन के बाद में वो फिर से जीवित हुए थे। तो इसी की याद में ईस्टर मनाया जाता है और श्रीलंका के जो वासी हैं वो अपने चर्चों में इस पर्व को मना रहे थे और उसी समय पे जो आत्मघाती हमले हुए हैं, बहुत ही एक कठिन समय है इस वक्त श्रीलंका के लोगों के लिए और हमारी जो एक प्रकार से संवेदनाएँ हैं उनके लिए हैं। और देखते हैं आज के इस वीडियो में कि ये जो अटैक हुआ है श्रीलंका में इसके क्या मायने हैं और ये जो अटैक्स है एक प्रकार से दक्षिण जो एशिया है, इंडिया जिसमें इंडिया आता है, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, ये सब जो दक्षिण एशिया जो कंट्रीज़ हैं, क्यों इस प्रकार से ये आतंकवाद से जूझ रहे हैं और कितने लंबे समय से अगर हम इनका आंकड़ा अगर चेक करें 30-40 सालों का, तो अब तक कौन-कौन से देशों में कितनी घटनाएँ हो चुके हैं और क्या इसका रीज़न है। तो पहले हम बात करते हैं श्रीलंका में ये जो अटैक हुआ है और इसके पीछे ये माना जा रहा है कि जो वहाँ का जो इस्लामिक एक कट्टरपंथी संगठन है जिसका नाम है तौहीद जमात नामक, ठीक है, ये जो संगठन है तो ठीक है तौहीद जमात, तो टीजी शॉर्ट फॉर्म है तौहीद जमात इस्लामिक कट्टरपंथी ये संगठन है। इसके पीछे, इस घटना के पीछे इनका हाथ माना जा रहा है क्योंकि इस संगठन की जो कुछ गतिविधियाँ थी तमिलनाडु और केरल में भी पाई गई थी और इसके जो एक प्रकार से जो तरीका है, जो आत्मघाती इसने हमला किया है, वो एक प्रकार से बहुत बड़े इस्लामिक संगठन का ये एक काम हो सकता है इसके पीछे। जैसे कि अभी हाल ही में हमारे केरल में से कुछ युवक जो थे वो आईएएस में भर्ती होने गए थे और श्रीलंका में से भी कुछ गए थे। आईएएस का जो एक प्रकार से जो है गढ़ खत्म हुआ तो वो वापस भी आए हैं। तो जो आईसिस जो है, इस्लामिक जो स्टेट है, उसका जो सम, जो साम्राज्य जब खत्म हुआ तो ये जो युवक हैं ये माना जा रहा है कि ये वापस आके इन घटनाओं को उन्होंने ही अंजाम दिया है। तो एक प्रकार से इस्लामिक स्टेट के पास में इतने बड़े तौर पर इतनी बड़ी घटना को अंजाम देने का साहस भी है और उसके पास इस प्रकार के तकनीक भी थी। तो विशेषज्ञ जो हैं वो माना जा, वो मानते हैं कि आईएस ने ही हो सकता है कि इनको, इस इस्लामिक संगठन को ये ज़िम्मेदारी दी हो। तो दोस्तों, अब हम इसमें बात करते हैं कि आतंकवाद से जो पूरी दुनिया जो प्रभावित हो रही है तो इसमें दक्षिण एशिया का कितना बड़ा क्षेत्र है जो कवर हो रहा है। तो अगर हम 20-30 सालों की बात करें तो 2060 और 70 के दशक से लेके अब तक जो है दक्षिण एशिया जो है वो दु, दुनिया का दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाला एक प्रकार से क्षेत्र है। सबसे पहले जो शामिल होता है वो है मिडिल ईस्ट, ठीक है, और नॉर्दर्न अफ्रीका। तो मिडिल ईस्ट और नॉर्दर्न अफ्रीका जो है एक प्रकार से सबसे ज़्यादा ग्रसित होने वाला क्षेत्र है, ठीक है। और इसमें जो वारदातें हुई हैं मिडिल ईस्ट और उत्तरी अफ्रीका में, अब देखिए दक्षिण एशिया में अब मैं आपको बताता हूँ कि जो सबसे बड़ी बड़ी जो वारदातें हुई हैं 2002 और 2017 के बीच में दक्षिण एशिया में कम से कम इकतीस हजार नौ सौ साठ आतंकी हमले हुए हैं, जिसमें फिफ्टी नाइन थाउजेंड उनसठ हजार दो सौ तीस लोगों की जान गई है। तो ये 2002 से 2017 के बीच में मैं आपको बता रहा हूँ दक्षिण एशिया में जो घटनाएँ हुई हैं, ठीक है। और उन घटनाओं में जो सबसे बड़ी-बड़ी घटनाएँ हुई हैं वो एक तो सबसे पहला 21 अप्रैल जो श्रीलंका में हुआ है, जिसमें 290 अभी मौतें हुई हैं। और 2008 में हम जानते हैं जो 26 नवंबर 2008 में जो मुंबई में हमला हुआ था, जिसमें हम जानते हैं कि 150 से भी ज़्यादा वहाँ पर जाने गई थी। फिर उसके बाद पाकिस्तान पेशावर में जो 2014 में जो कांड हुआ था, जिसमें कम से कम 150 मौतें हुई थी। तो ये एक प्रकार से ये अब तक के सबसे टेरिफाइड जो थे टेररिस्ट अटैक्स थे दक्षिण एशिया के इन कंट्रीज में हुआ है। अब देखिए सबसे प्रभावित जो देश है अब तक मिडिल ईस्ट, ठीक है, और नॉर्दर्न अफ्रीका है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा कॉन्टिनेंटल क्षेत्र है और मिडिल ईस्ट में भी आपके सीरिया, इराक ये जो आते हैं ये नंबर वन पर आते हैं, ठीक है। तो वैश्विक आतंकवाद पर सबसे व्यापक ग्लोबल टेरर डेटाबेस जो है उसके विश्लेषण ये भयावह तस्वीर आपको बताते हैं, ठीक है। मतलब अगर हम 50 वर्षों की बात करेंगे तो अब तक 2 लाख आतंकी हमले हुए हैं, जिसमें से कम से कम 31 फीसदी जो अटैक हुए हैं वो आपके साउथ एशिया में ही हुए हैं, ठीक है। और सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाले जो साउथ एशिया में जो कंट्रीज हैं, इसमें देखिए भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश, ठीक है? और इसमें जो भारत है वो सातवें पायदान पे आता है, ठीक है? तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो पहला है अफ़गानिस्तान, ठीक है? फिर पाकिस्तान, फिर उसके बाद भारत आता है, ठीक है? तो एक प्रकार से अब तक पूरी वर्ल्ड रैंकिंग की अगर हम बात करें तो हम जो है सातवें पायदान पर आते हैं। तो अगर हम बात करें कि साउथ एशिया में ही ये आतंकवादी हमले क्यों हो रहे हैं तो इसके अगर हम विश्लेषण करें तो देखिए सबसे पहली बात तो ये कि साउथ एशिया में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है, ठीक है? और पॉपुलेशन डेंसिटी इतनी है कि यहाँ पर बेरोजगारी जो है, अनएम्प्लॉयमेंट सबसे ज़्यादा आपको साउथ एशिया में देखने को मिलेगा, ठीक है? पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, तो इनकी अगर हम कुल बात करें तो यहाँ पे एक बहुत लार्ज स्केल पे जो अनएम्प्लॉयमेंट, और जब अनएम्प्लॉयमेंट होता है तो जो यूथ होता है वो एक प्रकार से शॉर्ट टर्म मनी की तरफ़ दौड़ता है और शॉर्ट टर्म मनी जो है वो उसको इलीगल तरीके से मिलती है। तो चाहे वह इलीगल ट्रेड हो, चाहे वो टेररिज्म का साथ हो, तो एक प्रकार से ये सबसे बड़े रीजंस हैं और आतंकवाद और ये जो टेरर टेरर फंडिंग्स वगैरह जो होती हैं, तो इसीलिए ये माना जाता है कि साउथ एशिया जो है एक प्रकार से अनसेफ एक प्लेस है जहाँ पर ये रीजंस बन रहे हैं।